ओम शांति। आज 14 जून 2024 के बाबा के अनमोल मधुर महावाक्य सुनेंगे। आज के मुरली में बाबा कहे, बच्चे जितना अंदर में ये याद रहेगा कि बाबा हमारा बाप भी है, टीचर भी है और सतगुरु भी है, तो बाबा कहे ये याद भी मनमना भव है। परंतु याद करते करते माया आंख में धूल डाल देती है। कौन सी धूल डालती है? तो बाबा कहे जब माया धूल डालती है तो सबसे पहले पढ़ाई छोड़ देते हैं। पढ़ाई को छोड़ना माना बाप टीचर का हाथ छोड़ देना। साथ ही साथ जब पढ़ाई छूट गई तो गफलत तो जरूर माया कराती रहेगी और बाबा को भूल जाते हैं। बाबा को ये वंडर लगता है। नहीं तो बाबा कहे नॉलेज ऐसी है जो अंदर ही अंदर खुशी में नाचते रहे, परंतु माया का प्रभाव भी कोई कम नहीं है। वह पढ़ाई को ही छुड़ा देती है और पढ़ाई छोड़ी माना एब्सेंट हुए। तो इसीलिए जहां बाप का हाथ छूटा अर्थात धीरे धीरे गफलत आरंभ हो जाती है। तो सुनते हैं आज के बाबा के अनमोल मधुर महावाक्य। ओम शांति। मीठे बच्चे, निरंतर याद रहे कि हमारा बाबा बाप भी है, टीचर भी है, तो सतगुरु भी है। यह याद ही मनमना भव है। आज की मुरली से प्रश्न है, माया की धूल जब आंखों में पड़ती है तो सबसे पहली गफलत कौन सी होती है? उत्तर है, माया पहली गफलत कराती जो पढ़ाई को ही छोड़ देते हैं। भगवान पढ़ाते हैं ये भूल जाता है। बाप के बच्चे ही बाप की पढ़ाई को छोड़ देते हैं, यह भी वंडर है। नहीं तो नॉलेज ऐसी है जो अंदर ही अंदर खुशी में नाचते रहे, परंतु माया का प्रभाव भी कोई कम नहीं है। वह पढ़ाई को ही छुड़ा देती है और पढ़ाई छोड़ी माना एब्सेंट हुए। ओम शांति। रूहानी बाप बैठ रूहानी बच्चों को समझाते हैं। समझाना उन्हों को होता है जिसने कुछ कम समझा है। कोई बहुत समझदार बनते हैं, बच्चे जानते हैं यह बाबा तो बड़ा वंडरफुल है। भल तुम यहाँ बैठे हो परंतु अंदर में समझते हो यह हमारा बेहद का बाबा भी है, बेहद का टीचर भी है, बेहद की शिक्षा देते हैं, सृष्टि के आदि मध्य अंत का राज समझाते हैं। स्टूडेंट की बुद्धि में तो ये होना चाहिए ना, फिर साथ में जरूर ले जाएंगे। बाबा कहे जितना बुद्धि में ये बातें रहेगी तो जरूर साथ में ले जाएंगे। बाप जानते हैं ये पुरानी छीछी दुनिया है, इनसे बच्चों को ले जाना है। कहाँ? घर। जैसे कन्या की शादी होती है तो ससुर घर वाले आकर कन्या को अपने घर ले जाते हैं। अभी तुम यहाँ बैठे हो, बाबा समझाते हैं बच्चों को अंदर में जरूर आता होगा कि यह हमारा बेहद का बाप भी है, बेहद की शिक्षा भी देते हैं। जितना बड़ा बाबा उतनी शिक्षा भी बड़ी बेहद की देते हैं। रचना के आदि मध्य अंत का राज भी बच्चों की बुद्धि में है। जानते हैं बाप इस चीची दुनिया से हमको वापस ले जाएंगे। यह भी अंदर में याद करने से मनमना भव ही है। बाबा कहे यह भी याद रहा कि हमको वापस घर जाना है तो यह भी मनमना भव ही है। चलते फिरते उठते बैठते बुद्धि में यही याद रहे। वंडरफुल चीज को याद करना होता है ना। तुम जानते हो अच्छी रीति पढ़ने से, याद करने से हम विश्व के मालिक बनते हैं। यह तो जरूर बुद्धि में चलना चाहिए। पहले बाप को याद करना पड़े, टीचर बाद में मिलता है। बच्चे जानते हैं हमारा बेहद का रूहानी बाप है। सहज याद दिलाने के लिए बाबा युक्तियां बताते हैं। माँ में कम याद करो, जिस याद से ही आधा कल्प के विकर्म विनाश होंगे। पावन बनने के लिए तुमने जन्म जन्मांतर भक्ति, जप, तप आदि बहुत किए हैं। मंदिरों में जाते हैं, भक्ति करते हैं, समझते हैं हम परंपरा से करते आए हैं। शास्त्र कब से सुने हैं? कहेंगे परंपरा से। मनुष्य को कुछ भी पता नहीं है। सतयुग में तो शास्त्र होते ही नहीं। तुम बच्चों को तो वंडर खाना चाहिए। बाप बिगर कोई भी ये बातें समझा नहीं सकते। ये बाप भी है, टीचर भी है, सतगुरु भी है। यह तो हमारा बाबा है, इनका कोई माँ बाप है नहीं।
कोई कह नहीं सकते कि शिव बाबा किसी का बच्चा है। ये बातें बुद्धि में घड़ी घड़ी याद रहे, यही मन मना भव है। टीचर पढ़ाते हैं परंतु खुद कहाँ से पढ़ा नहीं है, इनको कोई ने पढ़ाया नहीं। वह नॉलेजफुल है, मनुष्य सृष्टि का बीज रूप है, ज्ञान का सागर है। चैतन्य होने कारण सब कुछ सुनाते हैं। कहते बच्चों, मैं जिसमें प्रवेश हुआ हूं, इन द्वारा मैं तुमको आदि से लेकर इस समय तक सब राज समझाता हूं। अंत के लिए तो फिर पीछे कहेंगे, अंतिम समय क्या होना है वो तो बाबा के पीछे कहेंगे। उस समय तुम भी समझ जाएंगे। अभी अंत आता है, कर्मातीत अवस्था को भी नंबरवार पहुंच जाएंगे। तुम आसार भी देखेंगे, पुरानी सृष्टि का विनाश तो होना ही है। ये अनेक बार देखा है और देखते रहेंगे। पढ़ते ऐसे हैं जैसे कल्प पहले पढ़े थे। राज्य लिया फिर गंवाया, फिर अब ले रहे हैं। बाप फिर से पढ़ा रहे हैं। कितना सहज है। तुम बच्चे समझते हो हम सच सच विश्व के मालिक थे, फिर बाबा आकर हमको वह ज्ञान दे रहा है। बाबा राय देते हैं, ऐसे ऐसे अंदर में चलना चाहिए। बाबा हमारा बाबा भी है, टीचर भी है। टीचर को कब भूलेंगे क्या? टीचर द्वारा तो पढ़ाई पढ़ते रहते हैं। कोई कोई बच्चों से माया बहुत गफलत कराती है, एकदम जैसे आंखों में धूल डाल देती है, पढ़ाई छोड़ देते हैं। भगवान पढ़ाते हैं, ऐसी पढ़ाई को छोड़ देते हैं। पढ़ाई ही मुख्य है, सो भी कौन छोड़ते हैं? बाप के बच्चे। तो बच्चों को अंदर में कितनी खुशी रहनी चाहिए। बाप नॉलेज भी हर बात की देते हैं, जो कल्प कल्प देते हैं। बाप कहते हैं कम से कम इस रीति मुझे याद करो, नॉलेज के आधार पर भी याद करो। कल्प कल्प तुम ही समझते हो और धारण करते हो। कल्प कल्प तुम ही समझते हो और धारण करते हो। इनका बाबा तो कोई है नहीं, वही बेहद का बाप है। वंडरफुल बाप हुआ ना। मेरा कोई बाबा है बताओ?
शिव बाबा कहे मेरा कोई बाबा है, बताओ शिव बाबा किसका बच्चा है? यह पढ़ाई भी वंडरफुल है जो इस समय के सिवाय कब पढ़ नहीं सकते, और सिर्फ तुम ब्राह्मण ही पढ़ते हो। तुम यह भी जानते हो कि बाप को याद करते करते हम पावन बन जाएंगे, नहीं तो फिर सजाएं खानी पड़ेगी, नहीं तो फिर सजाएं खानी पड़ेगी। गर्भ जेल में बहुत सजाएं खानी पड़ती है, वहां पर फिर ट्रिब्यूनल बैठती है, सब साक्षात्कार होते हैं। बिगर साक्षात्कार किसको सजा दे नहीं सकते, कायदा नहीं है। मूंझ पड़े कि यह सजा हमको क्यों मिलती है, नहीं तो अंदर आत्मा को भी ख्याल चलता है क्योंकि उसको तो भूल गया है। तो मूंझ पड़े कि यह सजा हमको क्यों मिलती है। बाप को मालूम रहता है कि इसने ये पाप किया है, ये भूल की है, सब साक्षात्कार कराते हैं। उस समय ऐसा फील होता है जैसे कि इतने सब जन्मों की सजा मिल रही है, यह जैसे सब जन्मों की इज्जत गई। सजा मिलना यह जैसे कि सब जन्मों की इज्जत गई। तो बाप कहते हैं मीठे मीठे बच्चों को पुरुषार्थ अच्छी रीति करना है। सोलह कला संपूर्ण बनने के लिए याद की मेहनत करनी है। देखना है कि हम किसको दुख तो नहीं देते हैं। सुखदाता बाप के हम बच्चे हैं ना, बहुत गुलगुल बनना है। ये पढ़ाई ही तुम्हारे साथ चलनी है। पढ़ाई से ही मनुष्य बैरिस्टर आदि बनते हैं। बाप की ये नॉलेज न्यारी और सत्य है। बाप की ये नॉलेज न्यारी और सत्य है। और यह है पांडव गवर्नमेंट गुप्त, तुम्हारे सिवाय दूसरा कोई समझ नहीं सकते। ये पढ़ाई वंडरफुल है, आत्मा ही सुनती है। बाप बार बार समझाते हैं, पढ़ाई को कभी छोड़ना नहीं है, माया छुड़ा देती है। बाप कहते हैं ऐसे मत करो, पढ़ाई छोड़ो नहीं। बाबा के पास रिपोर्ट तो आती है ना, रजिस्टर से सब मालूम पड़ता है ये कितने दिन एब्सेंट रहा। पढ़ाई छोड़ देते हैं तो बाप को भी भूल जाते हैं। वास्तव में ये भूलने की चीज तो है नहीं, बाबा कोई भूलने की चीज तो है नहीं, ये तो वंडरफुल बाप है। समझाते भी है जैसे एक खेल है। खेल की बात किसको भी सुनाने से झट याद रह जाती है ना, तो कभी भूलती नहीं है। यह अपना अनुभव भी सुनाते हैं। ब्रह्मा बाबा भी बीच बीच में अपना अनुभव सुनाते हैं। छोटेपन में ही वैरागी ख्यालात रहते थे।
कहता था दुनिया में तो बहुत दुख है, अब हमारे पास सिर्फ दस हजार हो जाए तो फिर पचास रुपया ब्याज मिलेगा, तो फिर पचास रुपया ब्याज मिलेगा, इतना बस है। स्वतंत्र रहेंगे, घर बार संभालना तो मुसीबत है। अच्छा, फिर एक बाइस्कोप देखा सौभाग्य सुंदरी का, बस वैराग्य की सब बातें टूट गई। ब्रह्मा बाबा अपना अनुभव सुनाते, पहले बहुत वैराग्य था, सोचा दस हजार कमा लेंगे, रख देंगे, पचास रुपया ब्याज मिलता रहेगा, अंत तक चलेगा। फिर एक बाइस्कोप देखा सौभाग्य सुंदरी का, बस वैराग्य की सब बातें टूट गई। ख्याल किया शादी करेंगे, यह करेंगे, एक ही थप्पड़ मारा माया ने, एक ही थप्पड़ मारा, कला काया चट कर दी। तो अब बाप कहते हैं बच्चे यह तो दुनिया ही दोजक है, और उसमें फिर यह जो नाटक सिनेमा है वह भी दोजक है। यह देखने से ही सबकी वृत्तियां खराब हो जाती है। अखबारें पढ़ते हैं, उसमें अच्छी अच्छी माइयों की चित्र देखते हैं। बाबा के अखबार पढ़ते हैं, उसमें अच्छी अच्छी माइयों के चित्र देखते हैं, तो वृत्ति उस तरफ चली जाती है। ये बड़ी अच्छी खूबसूरत है, बुद्धि में आया ना, वास्तव में ये ख्याल भी चलना नहीं चाहिए। बाबा कहते हैं यह तो दुनिया ही खत्म हो जानी है, इसलिए तुम और सब भूल माह में कम याद करो। ऐसे ऐसे चित्र आदि क्यों देखते हो? बाबा कहे ऐसे ऐसे चित्र आदि क्यों देखते हो? ये सब बातें वृत्ति को नीचे ले आती है। यह जो कुछ देखते हो यह तो कब्र दाखिल होना है। जो कुछ इन आंखों से देखते हो उनको याद न करो, इनसे ममत्व मिटा दो। यह सब शरीर को पुराने छीछी है, यह सब शरीर तो पुराने छीछी है। भल आत्मा शुद्ध बनती है, परंतु शरीर तो छीछी है ना। इस तरफ ध्यान क्या देना है? एक बाप को ही देखना है। बाप कहते हैं मीठे मीठे बच्चों, मंजिल बहुत ऊंची है। विश्व का मालिक बनने के लिए दूसरा कोई तो ट्राई भी न कर सके, कोई की बुद्धि में ना आ सके। माया का प्रभाव कोई कम नहीं है।
माया का प्रभाव कोई कम नहीं है। साइंस वालों की कितनी बुद्धि चलती है, तुम्हारी फिर है साइलेंस। सब चाहते भी है हम मुक्ति पावे, तुम्हारी फिर एम है जीवन मुक्ति की। यह भी बाप ने समझाया है। गुरु आदि कोई ऐसी नॉलेज दे नहीं सकते। तुम्हें गृहस्थ में रह पवित्र बनना है, राजाई लेना है। भक्ति में बहुत टाइम वेस्ट किया है। अभी समझते हो हमने कितनी भूलें की है। भूल करते करते बेसमझ बिल्कुल ही पत्थर बुद्धि बन पड़े हैं। अंदर में आता है ये तो बड़ी वंडरफुल नॉलेज है जिससे हम क्या से क्या बन जाते हैं। पत्थर बुद्धि से पारस बुद्धि, तो खुशी का पारा भी चढ़ता है कि हमारा बाबा बेहद का बाबा है। खुशी का पारा भी चढ़ेगा। उनका कोई बाप नहीं, वह टीचर है, उनका कोई टीचर नहीं। कहेंगे कहाँ से सीखा, वंडर खाएंगे ना। बहुत लोग समझते हैं यह तो कोई गुरु से सीखा, तो गुरु के और भी शिष्य होंगे ना, सिर्फ एक शिष्य था क्या? गुरुओं के शिष्य तो ढेर होते हैं। आगा खां के देखो कितने शिष्य हैं। गुरुओं के लिए कितना अंदर में रहता है, लोगों को गुरुओं के प्रति कितना अंदर में मान रहता है। इसीलिए बाबा को याद आता है उन दिनों में आगा खां जब भारत आया था तो उसका हीरो में वजन किया था। तो बाबा कहे गुरुओं के लिए कितना अंदर में रहता है, उनको हीरो में वजन करते हैं। तो मैं से सतगुरु को इसमें वजन कराएंगे? बाबा तो ये बिंदी वजन कितना होगा, एक हीरा भी नहीं। तो यह तो बेहद का सतगुरु है, इनका वजन कितना है, एक हीरा भी नहीं डाल सकते। हम बाबा कहे एक हीरा भी नहीं डाल सको, इतना कम वजन है। ऐसी ऐसी बातें तुम बच्चों को विचार करनी है। यह तो महीन बात हुई, भल यह तो सब कहते रहते हैं हे ईश्वर, परंतु यह थोड़ी समझते हैं कि वह बाप, टीचर, गुरु भी है। ये तो साधारण रीति से बैठे रहते हैं। ये ऊपर सनली पर भी इसलिए बैठते हैं कि मुखड़ा देख सके, पीछे तक मुखड़ा देख सके। बच्चों पर प्यार तो रहता है ना। इन मददगार बच्चों बिगर स्थापना थोड़ी करेंगे।
जास्ती मदद करने वाले बच्चों को जरूर जास्ती प्यार करेंगे। तो बाबा कहे जास्ती मदद करने वाले बच्चों को जरूर जास्ती प्यार करेंगे। जास्ती कमाने वाला बच्चा अच्छा होगा तो जरूर ऊंच ते ऊंच पद लेगा, उस पर प्यार भी जाता है। बच्चों को देख देख हर्षित होते हैं, आत्मा बहुत खुश होती है। कल्प कल्प बच्चों को देख खुश होता हूं, कल्प कल्प बच्चे ही मददगार बनते हैं, बहुत प्यारे लगते हैं। कल्प कल्पांतर का प्यार जुट जाता है। बल कहाँ भी बैठे रहो, बुद्धि में बाप की याद रहे। ये बेहद का बाप है, इनका कोई बाप नहीं। हम्म, बाबा कहे ये बेहद का बाप है, इनका कोई बाप नहीं, इनका कोई टीचर नहीं, स्वयं ही सब कुछ है, जिसको ही सब याद करते हैं। सतयुग में तो कोई याद नहीं करेंगे, सतयुग में तो बाबा को भी कोई याद नहीं करेंगे। 21 जन्मों के लिए बेड़ा पार हो गया तो तुमको कितनी खुशी होनी चाहिए। बस सारा दिन बाप की सर्विस करे, ऐसा बाप का परिचय दे। बाप से ये वर्षा मिलता है, बाप हमको राजयोग सिखलाते हैं और फिर सबको साथ भी ले जाते हैं। सारा चक्र बुद्धि में है, ऐसा चक्र कोई बना न सके। अर्थ का तो किसको पता ही नहीं है। तुम अभी समझते हो बाबा हमारा बेहद का बाबा भी है, बेहद का राज्य भी देते हैं और फिर साथ भी ले जाएंगे। ऐसे ऐसे तुम समझाएंगे, फिर कोई सर्वव्यापी कह नहीं सकेंगे। वह बाप है, टीचर है, तो सर्वव्यापी कैसे हो सकता है? बेहद का बाप ही नॉलेजफुल है, सारे सृष्टि के आदि मध्य अंत को जानते हैं। बाप बच्चों को समझाते हैं, पढ़ाई को भूलो मत, ये बहुत बड़ी पढ़ाई है। बाबा परम पिता है, परम टीचर है, परम गुरु भी है। इन सब गुरुओं को भी ले जाएंगे। ऐसी ऐसी वंडरफुल बातें सुनानी चाहिए। बोलो ये बेहद का खेल है, हर एक एक्टर को अपना पार्ट मिला हुआ है। बेहद के बाप से हम ही बेहद की बादशाही लेते हैं, हम ही मालिक थे। वैकुंठ होकर गया है, फिर जरूर होगा। श्री कृष्ण नई दुनिया का मालिक था।
अब पुरानी दुनिया है, फिर जरूर नई दुनिया का मालिक बनेगा। चित्र में भी क्लियर है। तुम जानते हो अब हमारी लात नर्क की तरफ और मुंह स्वर्ग के तरफ है, वही याद रहता है। ऐसे याद करते करते अंत मते सुगति हो जाएगी। कितनी अच्छी अच्छी बातें हैं जिनका सिमरन करना चाहिए। हम्म, बाबा इतनी अच्छी अच्छी बातें सुनाते तो बाबा कहे इसका सिमरन करना चाहिए। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सभी रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। आज की मुरली से धारणा के लिए मुख्य सार है पहली पॉइंट, इन आंखों से जो कुछ दिखाई देता है उनसे ममत्व मिटाना है, एक बाप को ही देखना है। वृत्ति को शुद्ध बनाने के लिए इन छी शरीरों की तरफ जरा भी ध्यान न जाए। दूसरी पॉइंट, बाप जो न्यारी और सत्य नॉलेज सुनाते हैं वह अच्छी तरह पढ़नी और पढ़ानी है, पढ़ाई कभी मिस नहीं करनी है। आज का बाप दादा का मधुर वरदान हम बच्चों के प्रति है, शांति की शक्ति के प्रयोग द्वारा हर कार्य में सहज सफलता प्राप्त करने वाले प्रयोगी आत्मा भव। शांति की शक्ति के प्रयोग द्वारा हर कार्य में सहज सफलता प्राप्त करने वाले प्रयोगी आत्मा भव। अब समय के परिवर्तन प्रमाण शांति की शक्ति के साधन प्रयोग में लाकर प्रयोगी आत्मा बनो। जैसे वाणी द्वारा आत्माओं में स्नेह के सहयोग की भावना उत्पन्न करते हो, ऐसे शुभ भावना स्नेह की भावना की स्थिति में स्थित हो, उन्हों में श्रेष्ठ भावनाएं उत्पन्न करो। जैसे दीपक दीपक को जगा देता है, ऐसे आपकी शक्तिशाली शुभ भावना औरों में सर्वश्रेष्ठ भावना उत्पन्न करा देगी। इस शक्ति से स्थूल कार्य में भी बहुत सहज सफलता प्राप्त कर सकते हो। सिर्फ प्रयोग करके देखो। बाबा कहे सिर्फ प्रयोग करके देखो। आज का स्लोगन है, सर्व का प्यारा बनना है तो खिले हुए रूहानी गुलाब बनो, मुरझाओ नहीं। सर्व का प्यारा बनना है तो खिले हुए रूहानी गुलाब बनो, मुरझाओ नहीं। अच्छा, ओम शांति।